Hello Friends, स्वागत है आपका हमारी चैनल Maitree's Good Food में। आज की मज़ेदार और नई रेसिपी में हमने बनाया है वेजिटेबल सलाद। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनता है और बहुत ही कम समय में ये सलाद बनके रेडी हो जाता है। इस सलाद बनाने में हमें गैस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिना गैस जलाए हम इस सलाद को बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती। तो चलिए देरी ना करते हुए इस मज़ेदार और नई रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी सामग्री देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने आधी पत्ता गोभी, एक खीरा, एक नींबू, एक मीडियम साइज़ की प्याज, एक हरी मिर्च, एक टमाटर, एक चम्मच चाट मसाला और स्वाद के अनुसार नमक लिया है। सबसे पहले हम सारे वेजिटेबल को कट कर लेंगे। सबसे पहले हम प्याज को कट कर लेंगे। इसे दो हिस्सों में कट कर कर फिर इस तरह लंबी स्लाइस कर लेंगे और फिर इसे साइड में कर कर हम बारीक कट कर लेंगे। प्याज को आप लंबी भी कट कर सकते हैं, लेकिन अगर बारीक कट करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर प्याज हमने कट कर ली है। अब प्याज को हम एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। जिस तरह हमने प्याज कट की है उसी तरह अब हम हरी मिर्च को कट कर लेंगे। हरी मिर्च मैंने तीखी ली है। सबसे पहले हरी मिर्च को इस तरह बीच में से कट कर लेंगे और फिर इसका एक्स्ट्रा जो डट्ठा है उसे हम निकाल लेंगे। ध्यान रखें हरी मिर्च थोड़ी सी तीखी है तो सबसे पहले हम इसके बीज और बीज का जो सफ़ेद हिस्सा है उसे निकालेंगे। इसे दो हिस्सों में हमने कट कर लिया है। अब हम बीज का जो सफ़ेद हिस्सा है उसे और बीज को निकालेंगे, क्योंकि बीज का सफ़ेद हिस्सा और बीज ज़्यादा तीखे होते हैं तो वो हम निकालेंगे और फिर इससे भी हम बारीक कट कर लेंगे। हरी मिर्च को आप कैंची की मदद से भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर हरी मिर्च को मैंने कट कर ली है। अब हम इसके बीज और सफ़ेद हिस्से को साइड में रख देंगे और फेंक देंगे। अब हम हरी मिर्च को भी उसी बाउल में निकाल लेंगे जिस बाउल में हमने प्याज निकाला था। अब हम टमाटर को कट कर लेंगे। टमाटर का सबसे पहले एक्स्ट्रा हिस्सा हम निकाल लेंगे, फिर इसे दो हिस्सों में कट कर लेंगे। दो हिस्सों में कट करने के बाद फिर इसकी लंबी स्लाइस कर लेंगे और फिर इसे बारीक कट कर लेंगे। आप चाहे तो टमाटर को भी लंबी स्लाइस कर सकते हैं। यहाँ पर टमाटर को मैंने लंबी स्लाइस में कट कर लिया है। अब फिर से सभी को मिलाकर एकदम बारीक हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ पर हमने टमाटर को भी एकदम बारीक कट कर लिया है। आप देख सकते हैं टमाटर को भी हम उसी बाउल में डाल देंगे जिस बाउल में हमने प्याज और हरी मिर्च डाला था। सारे कटे हुए टमाटर डालने के बाद अब हम खीरा कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का खीरा लिया है, उसे सबसे पहले दो साइड से कट कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। फिर इसे बीच में से दो हिस्सों में कट करेंगे। दो हिस्सों में कट करने के बाद अब हम खीरे को लंबी स्लाइस में कट कर लेंगे। उसके बाद इसको बारीक कट कर लेंगे।
इस सलाद में आप कोई भी अपने पसंद के वेजिटेबल्स ले सकते हैं। इसके अंदर आप मूली, गाजर और बीट रूट का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर खीरे को दो हिस्सों में कट करने के बाद इसकी लंबी स्लाइस में हमने कट कर लिया है। अब साइड में कर कर इसे भी हम बारीक कट कर लेंगे। आप चाहे तो खीरे के बड़े टुकड़े भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर अच्छे से खीरे को मैंने कट कर लिया है। अब हम कट किए हुए खीरे को भी उसी बाउल में डालेंगे जिस बाउल में हमें दूसरे वेजिटेबल्स डाले हैं। सारे कट किया हुआ खीरा हम इसके अंदर डाल देंगे। इसमें खीरा मेन इंग्रेडिएंट्स है। सारे वेजिटेबल्स के अंदर हमने खीरे को डाल दिया है। अब हम पत्ता गोभी को भी इसी तरह कट कर लेंगे। अब हम पत्ता गोभी को कट कर लेंगे। पत्ता गोभी को आप चाहे तो लंबी स्लाइस में कट कर सकते हैं या फिर आप इसे बारीक भी कट कर सकते हैं। या मैं पत्ता गोभी को बारीक कट कर रही हूँ, लंबी स्लाइस में कट नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी को एकदम बारीक कट कर लिया है। इसे भी हम दूसरे वेजिटेबल्स के साथ मिक्स कर लेंगे। सारे कटे हुए पत्ता गोभी हम इसके अंदर डाल देंगे। यहाँ पर सारे वेजिटेबल्स को हमने अच्छे से बारीक कट कर लिया है। अब हम इसके अंदर मसाले कर लेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर एक चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। उसके बाद इसके अंदर हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। दोनों को अच्छे से वेजिटेबल्स में मिक्स कर लेंगे। याद रखिए, चाट मसाला में नमक होता है तो आप नमक कम ही डालिएगा। अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसके अंदर हम नींबू का रस ऐड कर देंगे। नींबू को हम इस तरह वेजिटेबल्स में निचोड़ लेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर नींबू को हमने अच्छे से निचोड़ लिया है और अच्छे से अब वेजिटेबल्स को हम मिक्स कर लेंगे। सारे वेजिटेबल्स मिक्स हो जाए तब हमारा सलाद बन चुका होगा। यहाँ पर सारे वेजिटेबल्स को अच्छे से मसालों के साथ मैंने मिक्स कर लिया है। यहाँ पर हमारा सलाद बन चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो लीजिए, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब हमारा Vegetable Salad बन चुका है। आप भी अपने घर पर किसी भी टाइम इस सलाद को बनाकर खा सकते हैं। इस सलाद को आप सब्ज़ी रोटी के साथ, पुलाव के साथ, बिरयानी के साथ, दाल चावल के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं, या फिर आप इस सलाद को खाने से पहले इस तरह प्लेट में रखकर भी खा सकते हैं। इससे भूख कम लगेगी और इससे आपका वज़न भी कम होगा। अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो आप रोज़ इस तरह इस सलाद को बनाकर खा सकते हैं। ये आपके शरीर को कम करने में बहुत ही फ़ायदा करेगा। आप इसे अपने घर पर इसी तरह ज़रूर से ट्राई करेगा। और हाँ, आप इसके अंदर कटी हुई हरा धनिया भी डाल सकते हैं और आप इसके अंदर थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि ऐसी और मज़ेदार और नई रेसिपी आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।